नमस्कार दोस्तों, मैं Anurag, आप लोग देख रहे हैं Pomtoy Anurag YouTube channel. दोस्तों, बहुत सारे लोग सो क्वालिटी के german shepherd लेना चाहते हैं या फिर pure german shepherd लेना चाहते हैं, लेकिन बड़ा होने के बाद उसका टेल कर्ल हो जाता है। तो आपको बचपन में कैसे पता करना है कि आपका जो dog है वो प्योर ब्रीड है, मिक्स ब्रीड है, या फिर जो सो क्वालिटी का dog आपने लिया है वो आगे चल कर के सही बनेगा या फिर नहीं बनेगा। चलिए मैं आपको आज Tail Fault के बारे में बताऊंगा। मुझे जितना इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूं। अगर किन्हीं व्यक्ति को थोड़ा सा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हो या फिर और भी अच्छे तरीके से पता हो तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, मैं बाद में उसको और भी अच्छे तरीके से video बना दूंगा। तो दोस्तों, नॉर्मली जो german shepherd का आप लोग टेल देखते हो और कैसा रहना चाहिए वो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसा आप इसका एलिना का टेल देखिए, इसका टेल देखिए तो आपको अभी सीधा दिखाई पड़ रहा है, लेकिन जब भी ये अलर्ट होती है तो हल्का सा इसका टेल यहाँ से हल्का सा टर्न होता है, यहाँ से हल्का सा। तो जो german shepherd का टेल होना चाहिए वो एक्चुअली में कैसा होना चाहिए मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, german shepherd का जो टेल है वो या तो एकदम सीधा होना चाहिए, यहाँ देखिए, या तो एकदम सीधा होना चाहिए या फिर नीचे से नीचे से हल्का सा कर्ल ऐसे हो सकता है, हल्का सा। तो ये german shepherd में चल सकता है। जैसे देखिए, मैं आपको और भी अच्छे से दिखाई पड़ रहा हूँ, या तो वो एकदम सीधा होना चाहिए या तो वो हल्का सा नीचे से हल्का सा टर्न होना चाहिए। लेकिन जो फॉल्ट माना जाता है german shepherd में वो क्या माना जाता है वो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि एलिना का देखिए, अब दोस्तों जो फॉल्ट माना जाएगा german shepherd में वो इस तरीके से फॉल्ट माना जाएगा। अगर वो हॉरिजॉन्टल इसको बोला जाता है तो हॉरिजॉन्टली हमेशा ये ऐसा टेल रखेगी, ठीक है। तो इसको german shepherd में फॉल्ट माना जाता है। बट इसका मतलब ये नहीं कि आपका german shepherd मिक्स ब्रीड का है, वो भी प्योर ब्रीड का ही होगा। बट जैसे ही मैं इसका टेल छोड़ता हूँ तो आप देखिए कि ये ज़्यादातर हॉरिजॉन्टल से नीचे रखती है, और जब स्टैंडिंग पोजीशन में मैं लाता हूँ तो इसका टेल ऐसे रहता है या फिर ऐसे हो जाता है। तो मेरे नॉलेज के अकॉर्डिंग शायद ये सही है, बट जिनको भी पता हो और भी अच्छे तरीके से तो आप लोग कमेंट करिए, क्योंकि जो भी कॉस्टली dog लेना चाहते हैं उनके लिए ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो एक बार मैं आपको एलिना का स्टैक करके दिखाता हूँ ताकि आपको आ, इसके टेल के बारे में आइडिया मिल जाएगा। पोजीशन शायद अच्छे से आपको दिखाई पड़ रहा हो नहीं पड़ रहा हो, बट इस तरीके से इसका टेल रहता है, ऐसा होना चाहिए टेल, ठीक है। तो ये स्टैग पोजीशन हुआ, तो टेल इस तरीके से, जब भी dog अलर्ट हो तो ऐसा टेल नहीं होना चाहिए, नहीं तो उसको german shepherd में फॉल्ट माना जाता है। अब दोस्तों जो आपका पप्पी हो सकता है वो पप्पी कभी कभी ऐसा टर्न रख सकता है एक्साइटमेंट में, बट आप लोग वरी मत करिएगा, वो प्योर ब्रीड का ही होता है, ठीक है। वो ऐसा नहीं कि वो क्रॉस ब्रीड का है इसके वजह से, बट हाँ क्रॉस ब्रीड का भी हो सकता है। इसके लिए आपको मदर फादर को चेक करना होगा।
तो दोस्तों ये एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन था, मुझे लगा कि बता देना चाहिए। देखिए फॉल्ट का मतलब ये नहीं होता है कि आपका dog क्रॉस ब्रीड का है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो प्योर ब्रीड ही है, बट जब वो शो के लिए dog जाएगा तो उसको फॉल्ट माना जाएगा। जैसे कि इनलाइन जॉ होता है, आउटलाइन जॉ होता है, तो वो एक तरीके से फॉल्ट हुआ, ठीक है। तो उसी तरीके से ये भी एक तरीके से फॉल्ट हुआ जो कि इनहेरिटेड हो जाता है जीन के वजह से। और ये शो क्वालिटी के डॉग्स में भी आ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नॉर्मल german shepherd में भी आएगा। शो क्वालिटी डॉग्स भी इसको एक्वायर कर सकते हैं जीन के वजह से। तो दोस्तों ये एक छोटा सा बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियोस था, मैंने आ, मैंने सोचा कि आप लोगों को बतला दिया जाए। तो दोस्तों हम लोग मिलते हैं और भी बहुत सारे वीडियोज़ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।